दोस्तों, आज कुछ बात करते हैं इस mcb पर, जो मिनी सर्किट ब्रेकर आता है, जो कि ओवरलोड तथा शॉर्ट सर्किट होने पर है जो ट्रिप हो जाता है। तो ये कैसे ट्रिप होता है, ये कैसे काम करता है, तो इसको हमने खोल लिया है। तो इसमें हमेशा जो लाइन है, जो करंट वाली तार है, जो इनपुट है वो नीचे होता है और आउटपुट ऊपर होता है। लेकिन कई लोग इसे उल्ट भी लगा देते हैं, कोई मिस्त्री भाई कोई दिक्कत नहीं होता, लेकिन हमेशा रूल के हिसाब से नीचे इनपुट होता है और आउटपुट ऊपर होता है। तो नीचे से हमारा करंट है जो वो यहाँ से जा करके यहाँ से इस पत्ती के द्वारा होता हुआ इस तार में चला जाता है और जहाँ पर आके रुक जाता है। अगर ऑफ होगी तो यहाँ पर करंट हमारा आकर के बिजली है जो रुक जाएगा, क्योंकि यहाँ पे गैप है और ये आउटपुट नहीं हो पाएगा। तो जैसे हम इसे ऑन करेंगे तो देखिए हमारे ये वाले दोनों पॉइंट आपस में जुड़ गए हैं। तो हमारा करंट है जो वो यहाँ से होता हुआ इस कॉइल में से होता हुआ यहाँ पे आउटपुट हो जाएगा। ये तो इसकी जो करंट कैसे पास करता है वो हो गया। अब दूसरा, ये मतलब शॉर्ट सर्किट होने पर ये अपने आप ट्रिप कैसे हो जाता है, तो ये अपने आप बंद हो जाता है। उसका कमाल है ये वाला कॉइल। जैसे ही इस कॉइल की क्षमता होती है, तो जैसे ही यहाँ पे मैग्नेट बनेगा, ओवरलोड होगा तो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट होगा, तो इस कॉइल में मैग्नेट बन जाएगा। तो इसके नीचे इसके अंदर एक सिलेंडर है, ये वाला देख रहे हो ना, ये सिलेंडर इसको धकेल देगा और हमारा mcb है जो वो ट्रिप हो जाएगा ऐसे। ये देखिए यहाँ पे एक आपको यहाँ पे एक पिन जैसा दिखाई दे रहा होगा, ये पिन इसको धकेल देगा, क्योंकि ये सिलेंडर की तरफ, ये जो यहाँ पे सिलेंडर लगा हुआ है इसको कॉइल है जो अपनी ओर खींचेगा, ये पिन बाहर आकर के इसको धकेल देगा। तो ऐसे ये मतलब ट्रिप होता है। अब देखिए यहाँ पे एक ये आपको फिल्टर लगा हुआ दिख रहा होगा। ये होता है कि यहाँ पे जैसे ओवरलोड होगा तो यहाँ पे स्पार्क पैदा होगा। स्पार्क का जो आग है वो मतलब mcb की बॉडी को खराब ना करे, उसके लिए यहाँ पे ये देखिए एक सेरामिक का यह पत्थर लगा हुआ है, यहाँ पे दोनों तरफ सेरामिक का पत्थर लगा रखा है। वो स्पार्क यहाँ से होता हुआ इस फिल्टर में से वो उसके अलग-अलग मतलब पार्ट बन जाएंगे। जो स्पार्क की आग है उसको ये फिल्टर कर देगा, उसको तोड़ देगा, और तोड़ने के बाद उसका धुआं है जो वो यहाँ से, यहाँ से ये देखिए यहाँ पे जाली बनी हुई है, इससे होता हुआ वो यहाँ से होता हुआ बाहर चला जाएगा। तो ये फिल्टर है, ये यहाँ पे सेरामिक का पत्थर है जो कि आग से जल्दी जलता नहीं या खराब नहीं होता है। और ये इसका कॉइल है, और ये इसके अंदर में इसका पिस्टम और पिस्टम है जिसमें से इसके अंदर में यहाँ पे एक पिस्टम है और बाकी ये यहाँ पर इसका मैकेनिकल पार्ट है, जो भी स्प्रिंग वगैरह है। तो इस तरह ये हमारा काम करता है। अगर हम इसके मुकाबले देखें कि इस तरह का इंसुलेटर आता है, उसमें ये सब नहीं होता, वो केवल ऑन ऑफ होने का काम करता है, वो ओवरलोड होने पर है जो बंद नहीं करेगा। तो हमेशा अपने घर में mcb जरूर लगाएं और हो सके तो आरसीसीबी भी जरूर लगाएं, क्योंकि उसमें आपको करंट लगने की जो उसमें आदमी को करंट लगता है वो तुरंत बंद हो जाती है। तो mcb हमेशा एम्पेयर के हिसाब से लगाई जाती है, जिस रूम का जितना एम्पेयर होता है उसके हिसाब से mcb लगाते हैं। और अगर आपने mcb लगवा रखी है तो ग्रिप, मतलब जिससे हम किटकैट बोलते हैं, पत्थर के जो आते हैं जिसमें फ्यूज बांधा जाता है, वो भी हमेशा घर में जरूर लगाएं। दो किटकैट हमेशा घर में होने चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ये है जो काम नहीं करती है तो वो काम हमारा वो फ्यूज है जो वो जल जाता है। अगर ज्यादा ओवरलोड हो गया, इसने काम छोड़ दिया, तो हमारा है जो किटकैट है जो फ्यूज है जो वो जल जाएगा और हमारे घर की जो अच्छी अच्छी वस्तुएं हैं, जो हमारे घर का सामान है, कीमती सामान है, वो जलने से बच जाएगा।